नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के नए डी जी पी में ये नाम सबसे आगे। ड्राइविंग टेस्ट के नियम में परिवहन विभाग ने किया बड़ा बदलाव। सातवें चरण में शिक्षकों की नियुक्ति के पैटर्न में होगा बदलाव। सारा अली खान को फिर याद आए सुशांत सिंह राजपूत। मोहम्मद शमी का रिप्लेसमेंट बना ये खिलाड़ी। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के ये रेलवे स्टेशन बनेंगे आधुनिक और सुंदर। देश के विभिन्न रेलवे स्टेशनों को सुंदर और आधुनिक बनाने के लिए रेल मंत्री अश्विनी चौबे के द्वारा घोषणा की गई है। बता दें कि अश्विनी चौबे के इस घोषणा के तहत रेल मंत्रालय स्टेशनों का पुनर्विकास करेगा। इसके पहले चरण में तिरालीस स्टेशन में पुनर्विकास का काम किया जा रहा है। वहीं मंत्रालय के द्वारा कुल संतावन स्टेशनों का चयन किया गया है। जानकारी के लिए बता दें कि जिन स्टेशनों का चयन किया गया है उनमें Bihar का गया, बापूधाम, मोतिहारी और मुजफ्फरपुर स्टेशन शामिल है। जी बीस शिखर सम्मेलन की तैयारी को लेकर हुई बैठक में शामिल हुए Nitish kumar. बीते दिन शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में जी बीस शिखर सम्मेलन की तैयारी को लेकर ऑनलाइन बैठक आयोजित की गई। इस बैठक में Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar भी पटना स्थित एक अने मार्ग स्थित संकल्प में मौजूद रहकर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से शामिल हुए। इस दौरान इस बैठक में मुख्यमंत्री के अलावा मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव और वित्त विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ एवं कला व संस्कृति विभाग के सचिव वंदना प्रेयसी भी मौजूद रही। जानकारी के लिए बता दें कि यह बैठक भारत को जी बीस का नेतृत्व मिलने के उपलक्ष्य में Bihar सहित देश भर में दो सौ से ज्यादा कार्यक्रम होने वाला है। ड्राइविंग टेस्ट के नियम में परिवहन विभाग ने किया बड़ा बदलाव। परिवहन विभाग की ओर से ड्राइविंग टेस्ट के नियम में बड़ा बदलाव किया गया है। बता दें कि अब वाहन चालकों को ड्राइविंग टेस्ट जिला पुलिस लाइन में नहीं बल्कि यह टेस्ट बेला में देना होगा। परिवहन विभाग के अनुसार यह नया बदलाव अगले सप्ताह से चालू कर दिया जाएगा, जिसके लिए डी टी ओ व एम वी आई को निर्देश दिया गया है। बता दें कि अब ड्राइविंग टेस्ट के साथ ही फिटनेस भी मोबाइल ऐप के माध्यम से दी जाएगी। फिलहाल इसे लेकर ट्रायल की प्रक्रिया चालू है और जल्द ही इसे चालू कर दिया जाएगा। ऐप की मदद से फिटनेस देने पर गाड़ी की किस समय कहां पर कैसे जांच हो रही है, पूरी जानकारी इसमें अपडेट होगी। Mukhyamantri Gram Parivahan Yojana के लिए इस तारीख से पहले करें आवेदन। Mukhyamantri Gram Parivahan Yojana के दसवें चरण की प्रक्रिया शुरू हो गई है, जिसके तहत सामान्य वाहन और एम्बुलेंस की खरीदारी की जा सकती है। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख छब्बीस दिसंबर तक निर्धारित की गई है। वहीं इस आवेदन से जुड़ी विस्तृत जानकारी विभाग की website W W dot state Parivahan dot government dot in transport पर जाकर देखा जा सकता है। इसके साथ ही आवेदक इसी वेबसाइट पर आवेदन भी कर सकते हैं। जानकारी के लिए बता दें कि अब तक जिले में कुल बीस एम्बुलेंस व एक हजार छह सौ चौदह सामान्य वाहन की खरीदारी की जा चुकी है।
Bihar के नए डी जी पी में ये नाम सबसे आगे। Bihar में मौजूदा डी जी पी का कार्यकाल उन्नीस दिसंबर को समाप्त होने वाला है। ऐसे में यह खबर सामने आ रही है कि अगले हफ्ते तक Bihar को उसका अपना नया डी जी पी मिल जाएगा। लेकिन इस बीच सवाल यह उठता है कि Bihar का नया डी जी पी किसे बनाया जा सकता है। तो हम आपको बता दें कि इस डी जी पी के दौर में कुछ नाम शामिल है जिन्हें लेकर यह संभावना जताई जा रही है कि Bihar के नए डी जी पी यही चुने जा सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस ग्यारह अधिकारियों की सूची में जिस तीन नाम पर केंद्र सरकार के द्वारा सहमति जताई जा सकती है उनमें उन्नीस सौ उन्यासी बैच के आलोक राज और उन्नीस सौ नब्बे बैच के आर एस भट्टी तथा शोभा अहोतकर शामिल है। हालांकि Bihar के नए डी जी पी को लेकर अंतिम आदेश राज्य सरकार को जारी करना है। सातवें चरण पर शिक्षकों की नियुक्ति के पैटर्न में होगा बदलाव। बीते दिन शुक्रवार को मीडिया से बातचीत करते हुए Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर ने सातवें चरण में शिक्षकों की नियुक्ति के पैटर्न में हुए बदलाव को लेकर जानकारी दी। उन्होंने कहा कि सातवें चरण में शिक्षकों की नियुक्ति का पैटर्न प्रधानाध्यापकों के प्रधान शिक्षकों की भांति होगी। उन्होंने बताया उन्होंने बताया कि विशेष विभाग के द्वारा यह विचार किया जा रहा है कि शिक्षकों की ये नियुक्तियां विशेष वेतन पर की जाएगी। उन्होंने जानकारी देते हुए कहा कि शिक्षकों की नियुक्ति दो तीन माह में शुरू कर दी जाएगी। इसके साथ ही वैसे अधिकारी या अफसर जो एक स्थान पर पिछले पांच साल से या उससे अधिक समय से तैनात है, उन अधिकारियों का तबादला किया जाएगा। सारा अली खान को फिर याद आए सुशांत सिंह राजपूत। सारा अली खान अपनी पहली फिल्म केदारनाथ के चार साल पूरे होने पर अपने सोशल मीडिया पर एक तस्वीर शेयर की है, जिसमें सारा अली खान सुशांत सिंह राजपूत के साथ नजर आ रही हैं। बता दें कि इस तस्वीर में सुशांत सिंह राजपूत सारा अली खान को हेडफोन लगाते नजर आते हैं। इस पोस्ट को शेयर करते हुए सारा अली खान ने कैप्शन में लिखा है, चार साल पहले मेरा सबसे बड़ा सपना सच हुआ था, आज भी ये एक सपने जैसा ही लगता है और अब शायद रहेगा। मैं अगस्त दो हज़ार सत्रह में वापस में जाने के लिए कुछ भी करूंगी और फिल्म के हर सीन को फिर से शूट करूंगी, हर पल को फिर से जीऊंगी। संगीत, फिल्मों, किताबों, जीवन, एक्टिंग, स्टार्स और आसमान के बारे में सुशांत से बहुत कुछ सीखा है। हर सूर्योदय, सूर्यास्त और मूनराइज की गवाह बनी, नदी की आवाज सुनी, मैगी और कुरकुरे के हर प्लेट का आनंद उठाया। सुबह चार बजे उठा, तैयार हुए, गुट्टू सर ने निर्देश दिया और डायरेक्ट किया और मुक्कू बन फिर से सब करे। जीवन भर की यादों के लिए शुक्रिया, जय भोलेनाथ। और आज की रात चांद अपनी पूरी चमक के साथ चमकेगा। मैं जानती हूँ सुशांत सिंह अपने फेवरेट चांद के पास है, चमकीले सितारों की तरह चमक रहे हैं जो हमेशा थे और रहेंगे। I P S Amit Lodha ने Khakee वेब सीरीज से ब्लैक मनी की सफेद। I P S अधिकारी Amit lodha के खिलाफ Khakee the Bihar chapter web series को लेकर भ्रष्टाचार के माध्यम से संपत्ति एकत्र करने का मामला दर्ज किया गया था, जिसके बाद अब उनके खिलाफ एस बी यू के द्वारा गहन तफ्तीश शुरू कर दी गई है और यह जानकारी हासिल करने की कोशिश की जा रही है कि उनके पास कितनी अवैध संपत्ति जमा है। जांच के दौरान इस बात की जानकारी मिली है कि Amit lodha ने इस वेब सीरीज के जरिए अपनी काली कमाई को सफेद करने का भी काम किया है। बता दें कि इस फिल्म के निर्माण के लिए कंपनी की तरफ से Amit lodha को साढ़े चार लाख रुपए, छह लाख पचहत्तर हजार रुपए और अड़तीस लाख पच्चीस हजार रुपए ट्रांसफर किए गए थे।
गया ओ टी ए से देश को मिले उनहत्तर जाबाज सैन्य अफसर। बीते दिन शनिवार को Bihar के गया जिले में स्थित ऑफिसर ट्रेनिंग अकादमी में तीसरे अफसर प्रशिक्षण अकादमी में बाईसवीं पासिंग आउट परेड का आयोजन किया गया, जिसमें गया के कुल उनहत्तर नए सैन्य अफसर देश को सौंपे गए हैं। बता दें कि इन उनहत्तर कैंडिडेटों में से आठ जेंटलमैन कैंडिडेट ऐसे शामिल हैं जो भारत के पड़ोसी देश भूटान, वियतनाम और श्रीलंका से आते हैं। ये सभी जवान देश की सेवा और रक्षा करने के लिए हमेशा तत्पर रहेंगे। इस दौरान इस कार्यक्रम में समीक्षा के अधिकारी के रूप में लेफ्टिनेंट जनरल सुरेंद्र सिंह महल, अति विशिष्ट सेवा मंडल, विशिष्ट सेवा मेडल सेना प्रशिक्षण कमान के general officer commanding in chief उपस्थित रहे। Bihar में स्वास्थ्य विभाग के नौ हज़ार पदों पर की जाएगी बहाली। स्वास्थ्य विभाग के द्वारा मेडिकल कॉलेज, अस्पतालों, फिजियोथेरेपी कॉलेजों के अलावा कुछ अन्य अस्पतालों के लिए कुल नौ हज़ार अतिरिक्त चिकित्सकों की नियुक्ति प्रक्रिया की जा रही है। बता दें कि इनमें से कुछ पदों पर नियुक्ति का कार्य चल रहा है तो वहीं कुछ पर जरूरत के अनुसार नियुक्ति की जाएगी। बताते चले कि इस नियुक्ति प्रक्रिया में राज्य के नौ अस्पतालों और आठ कॉलेजों में दो हजार छह सौ तिहत्तर पदों पर चरणवार तरीके से नियुक्ति की जाएगी। इसके अलावा तीन हजार नौ सौ नब्बे पद ऐसे होंगे जिन्हें बांड के आधार पर भरे जाएंगे। इनमें राज्य के सरकारी व मेडिकल कॉलेजों में पी जी व डिप्लोमा के उत्तीर्ण छात्र होंगे। इसके साथ ही पी एम सी एच में भी दो सौ उनतीस पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू करने के लिए आवेदन की तैयारी की जा रही है। बयालीस साल के टीचर ने बीस साल के स्टूडेंट से रचाई शादी। प्यार अंधा होता है, यह कहावत Bihar के समस्तीपुर जिले में सच होता दिख रहा है, जहां एक बयालीस साल के टीचर ने अपनी एक बीस साल के स्टूडेंट के साथ शादी रचाकर गुरु शिष्य परंपरा को तार तार कर दिया है। बता दें कि बयालीस साल के शिक्षक का नाम मटकू नाथ है और बीस साल के स्टूडेंट जूली का है। यह खबर समस्तीपुर जिले के रोसड़ा बाजार इलाके का बताया जा रहा है, जहां एक छात्र कोचिंग पढ़ने के लिए टीचर के पास जाती थी। वहीं उन दोनों में प्यार हुआ और फिर एक दूसरे से रोसड़ा थानेश्वर मंदिर में शादी कर ली। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है। इन दोनों गुरु शिष्य की शादी इलाके में चर्चा का विषय बनी हुई है। दरभंगा एयरपोर्ट पर अड़तीस करोड़ से बनेगा सिविल एनक्लेव। Bihar के दरभंगा में यात्रियों की बढ़ती संख्या को देखते हुए अड़तीस करोड़ रुपए खर्च कर करीब दो दशमलव बयालीस एकड़ में गया सिविल एनक्लेव का निर्माण किया जा रहा है। इस एनक्लेव का निर्माण वर्तमान टर्मिनल भवन के निकट किया जाएगा। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार इस भवन के निर्माण की शुरुआत अगले दस दिनों में यानी कि उन्नीस दिसंबर से शुरू कर दी जाएगी, जो कि आगामी नौ माह यानी कि सितंबर दो हज़ार तेईस तक बनकर तैयार हो जाएगी। इसके निर्माण से लोगों को एयरपोर्ट में प्रवेश करने में सहूलियत मिलेगी। नए भवन से एयरपोर्ट में यात्रियों को प्रवेश मिलेगा तो पैसेंजर बाहर सिविल एनक्लेव से निकलेंगे। निकाय चुनाव पर lalan singh ने सुशील मोदी पर साधा निशाना। Bihar में होने वाले निकाय चुनाव को लेकर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दायर की गई याचिका को एक माह के लिए टाल दिया गया है। इसी को लेकर जदयू अध्यक्ष lalan singh ने भाजपा नेता व राज्यसभा सांसद सुशील मोदी पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि सुशील जी नगर निकाय चुनाव में अति पिछड़े वर्ग के आरक्षण को समाप्त कराने और चुनाव रुकवाने के प्रयास में भाजपा विफल हो गई है, लेकिन अब आपके इतने प्रयास के बाद तय समय पर ही निकाय चुनाव आयोजित किया जा रहा है। जानकारी के लिए बता दें कि यह पहली बार नहीं है जब दोनों नेताओं में ट्विटर के जरिए एक दूसरे के ऊपर बयानबाजी की गई हो। इससे पहले भी इन दोनों के बीच ट्विटर वॉर होता रहा है। मोहम्मद शमी का रिप्लेसमेंट बना ये खिलाड़ी। बांग्लादेश के खिलाफ होने वाले दो टेस्ट मैच की सीरीज में मोहम्मद शमी की जगह डोमेस्टिक क्रिकेट में लगातार परफॉर्म करने वाले खिलाड़ी जयदेव उनादकट का चयन किया गया है। बता दें कि ऑस्ट्रेलिया में हुए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस से लौटने के बाद शमी को प्रैक्टिस सेशन के दौरान कंधे में चोट लग गई थी, जिस वजह से वह बांग्लादेश के खिलाफ खेले जा रहे सीरीज में शामिल नहीं हो पाए थे। मिली जानकारी के अनुसार जयदेव उनादकट का चयन मोहम्मद शमी की जगह उनके मौजूदा फॉर्म को देखते हुए किया गया है। बता दें कि हाल ही में खत्म हुए विजय हजारे ट्रॉफी में जयदेव उनादकट उन्नीस विकेट के साथ सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बने थे। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह दो रुपए और प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो पांच रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, नुन्नू गोलू कुमार, मृत्युंजय कुमार, रंजीत मिश्रा, बिट्टू कुमार राज, के के सिन्हा, अखिलेश यादव, अमरजीत कुमार, मुट्टू रंगीला, बाबूलाल मरांडी, रविशंकर, जयंती राज, मोहम्मद नौशल राजा, सदुल्लाह पलवी, अनवर करीम खान। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, ड्राइविंग टेस्ट के नियम में बदलाव होने से लोगों को क्या फायदा मिल सकता है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।